वेरी गुड मॉर्निंग बच्चों। इस मैकेनिक्स की अपनी सीरीज में हम अब स्टार्ट करने वाले हैं motion in a straight line, जिसे मोशन इन वन dimension भी कहते हैं। मैकेनिक्स की ये ऑलमोस्ट पूरी सीरीज के अंदर इलेवेंथ क्लास के बुक वन के चैप्टर्स आते हैं। इसमें मैंने ग्रेविटेशन को इंक्लूड कर लिया है पूरा और, अ, लगभग, अ, छः बड़े चैप्टर्स आते हैं, तो इसे हम कुछ दो महीने में ख़त्म करेंगे, एक चैप्टर लगभग दस दिनों में। ये नीट 2024 और नीट 2025 के बच्चों के लिए, अ, काफ़ी लाभदायक वीडियो है। स्टार्ट करते हैं मोशन इन वन dimension. चलिए बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करेंगे बच्चों। Motion in a straight line, इसमें जो हमारे, अ, टॉपिक्स कवर होंगे, पहले क्विकली एक बार वो डिस्कस कर लेते हैं कि क्या-क्या टॉपिक्स होंगे। तो हमारा पहला टॉपिक होगा इसमें रेस्ट एंड मोशन क्या चीज होती है। रेस्ट एंड मोशन काफी बेसिक बात है, ये तो ऐसे ही हवा में डिस्कस कर लेंगे। इसके बाद की कहानी आती है distance और displacement की। distance क्या है एंड displacement क्या है। उसके बाद आएगी कहानी speed velocity, speed velocity और साथ में average speed and average velocity. ठीक है बच्चों, इसके बाद देखिए यहां पर बेसिक चल रहा है कि distance क्या है, displacement क्या है, speed क्या है, velocity क्या है। इसके बाद अगर बॉडी का मोशन एक्सेलरेटेड है तो हम आगे बढ़ेंगे। इसमें हम आगे कॉन्सेप्ट आएगा हमारा इक्वेशंस ऑफ मोशन, जिसको हम यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन के अंडर स्टडी करते हैं। इसकी कहानी तब होगी जब एक्सेलरेशन कांस्टेंट होगा, बॉडी वन dimension में भाग रही होगी। वन dimension की तो बात होगी ही होगी यहां पर। कहीं कहीं पर मैं चैप्टर में बीच में थोड़ा थोड़ा वेक्टर्स ऐड कर दूंगा। इस मैकेनिक्स की सीरीज में आपको, अ, थोड़ा मिश्रण मिलने वाला है। प्रोजेक्टाइल मोशन जब आपको पढ़ाऊंगा तो उसमें दो प्रोजेक्टाइल का कोलिजन जिसमें कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम लगता है, एक प्रोजेक्टाइल पे बैठ के दूसरे को देखो, रिलेटिव मोशन, प्रोजेक्टाइल में थोड़ा थोड़ा मैकेनिकल एनर्जी कंजर्वेशन, तो आपको थोड़ी थोड़ी चीजें आगे पीछे की मिक्स होती हुई नजर आएंगी। अब यही एक्सेलरेशन अगर ग्रेविटी की वजह से है तो इसे आप मोशन अंडर ग्रेविटी के अंडर स्टडी करेंगे। Motion under gravity, same equations of motion के अंदर आप बस एक्सेलरेशन ग्रेविटी की वजह से मान लेंगे। ठीक है बच्चों, इसके बाद हमारी काफी कहानी आती है जो तगड़ी आती है, वो है ग्राफ्स की। तो इसमें ग्राफ्स में आपको एक बहुत, अ, लाजवाब चीजें मिलने वाली हैं कि कुछ चालीस पचास ग्राफ्स दुनिया के सारे कलेक्ट करके आपको कराए जाएंगे। इसके बाद आ जाता है lastly non uniformly accelerated motion, जिसमें एक्सेलरेशन भी लगातार बदल रहा है, तो ऐसे केसेस में सारी इक्वेशंस ऑफ मोशन इनवैलिड हो जाती हैं और आपको सिर्फ और सिर्फ डिफरेंशिएशन और integration कैलकुलस का सहारा लेना पड़ेगा। नॉन यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन, जिसमें आपको अब सिर्फ और सिर्फ कैलकुलस की बात करनी है। ठीक है बच्चों, ये हमारी कहानी रहेगी। आज के इस छोटे से लेक्चर में हम rest motion, distance displacement, speed velocity, average speed, average velocity पढ़ने वाले हैं। अगले लेक्चर में इक्वेशंस ऑफ मोशन, ये हमारा lecture वन रहेगा। Lecture one, equations of motion पे काफी लाजवाब सवाल मार्केट में अवेलेबल हैं। Lecture टू ये रहेगा, मोशन अंडर ग्रेविटी हमारा lecture थ्री रहेगा। लगभग लगभग दस दिनों में हम चैप्टर खत्म करेंगे और उसके बाद ग्राफ्स पे हो सकता है कि हमारे दो लेक्चर आए, lecture फोर एंड फाइव, और नॉन यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन के अंदर डिफरेंशिएशन पे एक लेक्चर आएगा और integration पे आपका एक लेक्चर आएगा जिसमें सारे क्वेश्चंस इंक्लूड हो जाएंगे। तो लगभग सात लेक्चर, अ, दस दिनों के अंदर कंप्लीट करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। रेस्ट और मोशन, बहुत बेसिक चीज से, रेस्ट और मोशन क्या चीज है, तो इसमें हम कुछ नहीं लिखेंगे। रेस्ट एंड मोशन क्या होता है बच्चों? हम कब बोलेंगे कि एक बॉडी रेस्ट पे है? When its position is not changing with respect to its surroundings with time. Body is said to be at rest when its position does not change with time with respect to its surroundings, है ना? तो रेस्ट का क्या मतलब है? पोजीशन डज नॉट चेंज, एक बॉडी की position does not change with respect to its surroundings with time, समय के साथ। ठीक है बच्चों, मोशन का मतलब आप समझ चुके हैं कि जब बॉडी की पोजीशन चेंज होती है समय के साथ उसके सराउंडिंग के रिस्पेक्ट में, तो आप बोलेंगे बॉडी मोशन में। मैं मोशन की डेफिनेशन नहीं लिख रहा हूं, ठीक है। Position changes with respect to its surroundings with time, then body is definitely said to be in motion बच्चों। ठीक है, एक बात याद रखिए आप, रेस्ट एंड मोशन रिलेटिव बातें हैं। Rest and motion are relative, मतलब एक ही समय पर एक पर्सन रेस्ट पे भी हो सकता है और मोशन में भी हो सकता है, दो अलग अलग ऑब्जर्वर के हिसाब से बच्चों। एक ही समय पर, एक ही समय पर एक पर्सन रेस्ट और मोशन दोनों में हो सकता है, दो डिफरेंट ऑब्जर्वर के हिसाब से। आप एग्जांपल देख सकते हैं, बहुत सिंपल एग्जांपल है हमारे पास। एक बस में पर्सन ए और पर्सन बी ट्रैवल कर रहे हैं, बस आगे जा रही है और ग्राउंड पे एक पर्सन सी खड़ा हुआ है, ग्राउंड ऑब्जर्वर पर्सन सी। तो अगर ए और बी रेस्ट पे खड़े हुए हैं बस के अंदर, तो क्या बोलेंगे आप? आप बोलेंगे कि sir A is at rest, A is at rest किसके रिस्पेक्ट में? बी के हिसाब से। भैया बी कह रहा है ए नहीं आ रहा मेरे पास में, ना दूर जा रहा है, ए की पोजीशन मेरे हिसाब से तो नहीं बदल रही है, लेकिन A is in motion, A is in motion obviously with respect to person C बच्चों, है ना। A is in motion with respect to person C. बहुत सिंपल बात थी रेस्ट और मोशन में, और कुछ खास बातें हमें नहीं सीखनी है। आगे के कॉन्सेप्ट पे आते हैं, distance और displacement पे। चलिए distance एंड displacement की बात होगी हमारी अब। अब ये distance एंड displacement क्या चीज है? distance होता है बच्चों एक्चुअली जो रास्ता चला है उसकी कितनी लेंथ होगी। बहुत सिंपल। distance क्या है? It is the, it is the actual length of path travelled between initial and final position, initial and final position, ठीक है ना बच्चों। Actual length of path travelled between initial and final position. Distance scalar quantity है बालकों, स्केलर है, सिर्फ मैग्नीट्यूड है, डायरेक्शन नहीं होती। चलिए अच्छी बात है। अब displacement पे बात आती है तो displacement क्या चीज है बताइए बालको। displacement है length of the shortest path, starting point से एंडिंग पॉइंट तक जाने का सबसे छोटा रास्ता जो है वो displacement है, है ना। तो displacement क्या है? Length of the shortest path, length of the shortest path between initial and final position, between initial and final position. Vector quantity है भाई लोगों, वेक्टर क्वांटिटी, ठीक है ना, वेक्टर क्वांटिटी है। चलिए आइए, आ, बहुत बेसिक दो चार क्वेश्चन distance और displacement के डिस्कस करते हैं। चलिए पहला सबसे बेसिक सवाल कि भाई एक सर्कुलर ट्रैक है, एक सर्कुलर ट्रैक है भाई लोगों, और एक पार्टिकल स्टार्ट करता है ए से और पहुँच जाता है बी पे क्लॉकवाइज सेंस में। आपको बताना है distance और displacement क्या होगी, ठीक है। तो पार्टिकल moves from, particle है भाई, particle moves from A to B, A to B जा रहा है, आपको बताना है distance कितना है, पाथ मैंने दिखा दिया है क्या है, distance क्या है और displacement क्या है भाई लोगों, जल्दी। What is the displacement, what is the displacement? तो कुछ नहीं है, एक्चुअल रास्ते की लेंथ distance है भैया। Distance क्या होगा? सरकमफ्रेंस होता है two pi R, two pi R का वन फोर्थ होगा पाई आर बाई टू, ये होगा बालको distance. Displacement क्या होगा? यहां से यहां तक जाने का सबसे छोटा रास्ता क्या होता, वो displacement होती है। तो आपको पता है 90 डिग्री है, परपेंडिकुलर बेस हाइपोटेन्यूज है ना, तो displacement होगा बच्चों अंडर रूट में परपेंडिकुलर स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर, जिसको आप रूट टू आर कहेंगे यहां पर। काफी सिंपल सवाल, ठीक है बच्चों, लिखिए जल्दी से। एक और क्वेश्चन कर लेते हैं, यह भी बहुत इजी क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर टू, एक व्हील है बच्चों, रोल कर रहा है स्लिप हुए बिना, मतलब जितना घूम रहा है उतना ही आगे जा रहा है, जितना घूम रहा है उतना ही आगे जा रहा है, है ना। तो wheel is rolling without slipping, roll करते हुए आगे जा रहा है, है ना। इसका एक बॉटम मोस्ट पॉइंट पी वन है, ठीक है। आपको पता है ये बात कि हाफ रेवोल्यूशन में पी वन ऊपर आ जाएगा, बिल्कुल आ जाएगा। हाफ रेवोल्यूशन में जो पी वन है बच्चों वो ऊपर आ जाएगा, है ना। आपको बताना है displacement, आपको बताना है displacement कितनी होगी बॉटम मोस्ट पॉइंट की इन हाफ रेवोल्यूशन। क्वेश्चन कह रहा है a wheel is, a wheel is rolling without slipping, wheel is rolling without slipping, calculate कर डालिए, कैलकुलेट displacement ऑफ, अच्छे शब्दों में बोलेंगे point of contact, displacement of point of contact in half revolution, in half revolution, है ना बच्चों। पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट की displacement बतानी है आधे रेवोल्यूशन में, परफेक्ट है, देख लीजिए। तो भैया ऐसा है, P1 यहां से यहां पहुंच गया है, P2 ये शॉर्टेस्ट रास्ता होता वहां तक जाने का, ये टू आर है, और हाफ रेवोल्यूशन में जो distance होता है ना बाल को, ये पाई आर होता है, है ना। तो ये पाई आर, ये two R, P one P two आपको निकालना है। ऑब्वियसली आपको राइट ट्राइंगल की हाइपोटेन्यूज कैलकुलेट करनी है, तो ठीक है कर दीजिए ना। पी वन पी टू क्या होगा, अंडर रूट में पाई आर का स्क्वायर बालकों प्लस टू are का स्क्वायर, आर बाहर ले लीजिए, under root of pi square plus four units. ठीक है बच्चों, काफी सिंपल क्वेश्चन displacement का, लिख डालिए बच्चों, नोट करिए जल्दी से पॉज करके। आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या होगा? क्वेश्चन नंबर थ्री जो है वो ये है कि एक भाई साहब जी हैं under the influence of alcohol, ठीक है, एक भाई साहब जी under the influence of alcohol हैं, इनका, इनको प्यार से ड्रंकार्ड कहा जाता है, ड्रंकार्ड, ठीक है। तो ये क्या कर रहे हैं, ये अननोइंगली पाँच स्टेप आगे जा रहे हैं, तीन चार पाँच, और फिर तीन स्टेप पीछे आ रहे हैं, ठीक है। A drunkard takes three steps forward and two and five steps forward and three steps backward, ठीक है। चल रहे हैं ऐसे ही अननोइंगली, इन्हें पता नहीं है कि जीवन में क्या करना है, ठीक है। तो पाँच स्टेप आगे और तीन स्टेप पीछे आ रहे हैं। इनसे तेरह मीटर की दूरी पर एक पिट है, गड्ढा है, ठीक है भाई लोगों, एक गड्ढा है। और अब यह पूछा जा रहा है कि इनकी distance और displacement क्या होगा before he just falls in a pit thirteen metre away from his starting point. चलिए मैं अंग्रेजी लिख देता हूं आपके लिए। <clears throat> A drunkard, a drunkard takes five steps forward and three steps backward. Unknowingly कर रहे हैं भाई साहब जी को पता ही नहीं है कि क्या हो रहा है, ठीक है। If each step, if each step is one metre long, calculate करिए जल्दी से बाल को, distance and displacement, and displacement before he just falls in a pit तेरह metre away from his starting point, from his starting point. ठीक है बच्चों, before he just falls in a pit तेरह metre away from his starting point. तो भाई साहब एक मीटर आ-, पांच मीटर आगे जाते हैं, तीन मीटर पीछे आ रहे हैं, टेक्निकली यही हो रहा है, एक स्टेप वन मीटर लॉन्ग है। तो जब ये एक गड्ढे में गिरने वाले हैं तो तेरह मीटर दूर गड्ढा है, तो इनका distance और displacement पूछा गया है बालकों, वो देख लेते हैं क्या होगा। ठीक है, आ जाइए।
तो ये भाई साहब जितने स्टेप्स ले रहे हैं और ये कितना जीवन में आगे बढ़ रहे हैं, ठीक है, उसका हम लेखा जोखा करते हैं, displacement. तो ये भाई साहब जी पाँच स्टेप आगे जाते हैं, तीन स्टेप पीछे आते हैं, तो स्टेप तो आठ ले रहे हैं, बट जीवन की दौड़ में सिर्फ दो मीटर ही आगे बढ़ रहे हैं, ठीक है। फिर ये अगले आठ स्टेप और लेते हैं, एक दो तीन चार पाँच, तीन पीछे, है ना। तो फिर ऐसे कर करके ये होता रहेगा। फिर ये अगला आठ स्टेप्स लेते हैं, मतलब टोटल हो जाते हैं, इसको क्यूमुलेटिवली ऐड कर रहे हैं। भाई साहब जी सिक्सटीन स्टेप्स लेते हैं, बस स्टार्टिंग पॉइंट से सिर्फ चार मीटर आगे पहुँच पाते हैं। अब समझ पा रहे हैं पाँच मीटर आगे जाके तीन मीटर पीछे आना, ठीक है। फिर ये आठ स्टेप्स लेते हैं भाई लोगों, फिर ये छः मीटर पे ही पहुँच पाएँगे। फिर ये आठ स्टेप्स लेते हैं, अब ये आठ मीटर पे पहुँच पाएँगे भाई लोगों। अब हुआ ये है कि वो आठ मीटर पे आ चुके हैं, नौ दस ग्यारह बारह तेरह। अगले पाँच स्टेप जब वो लेंगे, एक दो तीन चार पाँच, तो ये भाई साहब जी यहीं पर गिर जाने वाले हैं, ठीक है, यहीं पर गिर जाने वाले हैं, वापस आने का कोई हिसाब नहीं है। तो अगले पाँच स्टेप्स और लेने पे वो थर्टीन मीटर पे पहुँच रहे हैं, और हम मान लेते हैं कि यहाँ बिल्कुल गड्ढा है और इन भाई साहब जी का पैर स्लिप हो जाता है। तो देख लीजिए आप, अब ये कितना ही डांस करते हुए गड्ढे की ओर क्यों ना गए हों, गड्ढे के और स्टार्टिंग पॉइंट के बीच की शॉर्टेस्ट दूरी तेरह मीटर ही थी, तो displacement तो बालकों तेरह मीटर ही आने वाला है, है ना। लेकिन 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 एक्चुअली उन्होंने जितने भी स्टेप्स चले हैं, क्योंकि हर एक स्टेप वन मीटर लॉन्ग रहा होगा, तो इसलिए distance ट्रैवल्ड बालकों 37 स्टेप्स के हिसाब से 37 मीटर आएगा। I hope आप समझ गए, काफी आसान सवाल, ठीक है बच्चों। distance displacement पे कोई बहुत ज्यादा वैरायटी अवेलेबल है भी नहीं, तो बस जो चार पांच क्वेश्चन ही डिस्कस करते हैं। चलिए अगला सवाल आपके सामने। देखिए इसमें हल्का सा वेक्टर मिला देते हैं, क्योंकि मैं ये मान के चल रहा हूं कि हम जुलाई से सेशन स्टार्ट करते हैं, तो अगर आप इलेवेंथ स्टडिंग है तो आपने motion in a straight line vector का कुछ कुछ थोड़ा थोड़ा कहानी पढ़ ली होगी, है ना। तो हम motion in a straight line में दो चार दो चार वेक्टर के क्वेश्चन भी ऐड कर लेंगे। ऐसे ही चैप्टर में मिक्स हाइब्रिड बनाते जाएँगे क्वेश्चन। और आप ट्वेल्थ स्टडिंग है, ऑलरेडी आप motion in straight line vector जानते हैं थोड़ा थोड़ा, और ड्रॉपर बच्चे तो वैसे ही जानते हैं, ठीक है। तो यहाँ थोड़ा सा वेक्टर्स लगाते हैं। चलिए, तो कहानी ये है कि एक पार्टिकल सर्कुलर ट्रैक पे मूव कर रहा है बालकों यूनिफॉर्म speed से। सर्कुलर ट्रैक है, देखिए यूनिफॉर्म speed, यूनिफॉर्म velocity नहीं हो सकती बालकों। क्यों? क्योंकि डायरेक्शन हर मोमेंट पे बदल रही है। तो सर्कुलर मोशन अगर यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन है तो उसमें भी speed कांस्टेंट होती है, velocity कांस्टेंट नहीं होती है, कभी भी नहीं होती है, ठीक है। चलिए एनीवेज, एक पार्टिकल ए है, ये पोजीशन वेक्टर ओरिजिन से आर वन है। कुछ देर के बाद ये पार्टिकल यहाँ पहुँच गया और उसका पोजीशन वेक्टर हो गया are to बालकों और सेंटर पे एंगल थीटा सबटेंड हो गया। पार्टिकल घूम रहा है एंटी क्लॉकवाइज में, है ना, एंटी क्लॉकवाइज में घूम रहा है। पार्टिकल ए से बी पहुँच गया थोड़ी देर में। अब आपको बताना है इसकी displacement क्या है। भाई distance तो निकल ही जाएगा, आर्क ए बी की लेंथ। आपसे बोला जाए कि ए से बी तक पहुँच गया है, आपको क्या लग रहा है कि इसकी distance क्या है और इसकी displacement का मैग्नीट्यूड क्या है बालकों। तो distance निकालना कोई बड़ी बात नहीं है, लेंथ ऑफ the arc he distance है, निकाल ले सकते हैं, है ना। आप जैसे मर्जी निकालना चाहें distance निकाल लीजिए, है ना बच्चों। अगर आपने थीटा, मान लीजिए थीटा हमने डिग्री वाला ले लिया, जो भी डिग्रीज में होगा थीटा उसे ले लीजिएगा, अपॉन 360 डिग्री, है ना, इनटू पूरे सर्कल की सरकमफ्रेंस। तो ये तो distance हो गया, theta by 360 into two pi R. काफी सिंपल है, है ना। अब अगर आपको displacement निकालनी है ना बालकों, तो वो कैसे निकलेगी? तो भैया displacement ए पॉइंट से बी पॉइंट तक जाने का सबसे छोटा रास्ता होगा, यानी ए बी वेक्टर displacement होगा। भाई वेक्टर, हाँ तो displacement तो वेक्टर क्वांटिटी ही है, तो ये भी वेक्टर ही तो निकलेगा, ठीक है। तो displacement क्या होगा, ए बी वेक्टर बालकों, ठीक है। मैं ये मान के चल रहा हूं कि आपको हल्की फुल्की वेक्टर्स की नॉलेज है, तो तभी मजा आएगा हमें मैकेनिक्स की सीरीज में करने में क्वेश्चन, जब हम, अ, क्वेश्चंस को मिक्स करते रहेंगे। चलिए, तो ट्रायंगल लॉ वेक्टर कुछ कह रहा है। ट्रायंगल लॉ वेक्टर क्या कहता है, according to triangle law of vectors, है ना बच्चों। वो क्या कह रहा है, कह रहा है भैया अगर आपने तीन वेक्टर लिए हैं और दो वेक्टर आपने ट्रायंगल की दो साइड्स के तौर पे लिख दिए हैं एक ऑर्डर में, तो उन दोनों साइड्स का वेक्टर सम बराबर होगा ट्रायंगल की तीसरी साइड के अपोजिट ऑर्डर में, है ना। तो पकड़ लीजिए दो side, O A vector triangle की एक साइड है बाल को, ए बी वेक्टर ट्रायंगल की दूसरी साइड, इन दोनों का सम बराबर होगा ट्रायंगल की तीसरी साइड के अपोजिट ऑर्डर में। ये हम आर वन बोल ही चुके हैं, ए बी हमें निकालना है और ओ बी हम are to बोल चुके हैं बाल को, तो ए बी वेक्टर हमारा होने वाला है R two vector minus R one vector. ठीक है बच्चों, एक चीज आपको याद रखनी है कि सर्कल की रेडियस ना बदलती, आर वन वेक्टर का मैग्नीट्यूड are to vector का मैग्नीट्यूड दोनों को आप सर्कल की रेडियस बोल सकते हैं, से मतलब चलिए बोल दिया। अब आपको ए बी वेक्टर आया है R two minus R one, तब आपको अगर यहाँ पर ए बी वेक्टर का मैग्नीट्यूड देखना है बालकों, तो ए बी वेक्टर का मैग्नीट्यूड हो जाएगा मॉड में R two vector minus R one vector. अब अगर आपको नहीं पता है तो मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आप दो वेक्टर का डिफरेंस कर रहे हैं और उनके डिफरेंस का मैग्नीट्यूड ले रहे हैं तो इसका फॉर्मूला होता है ए का स्क्वायर। अरे ए के ऊपर अगर एरो नहीं लगाया ना तो वो ए वेक्टर का मैग्नीट्यूड ही होता है। तो ए का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर माइनस में two A B cos theta बच्चों, है ना, अंडर रूट में A square plus B square minus two A B cos theta, ये आपका फॉर्मूला होता है। तो लगा दीजिए ना, प्रॉब्लम क्या है, अंडर रूट में आर का स्क्वायर प्लस आर का square minus two R square cos theta. R one R two का मैग्नीट्यूड तो सेम ही है ना बालको। चलिए हल्की सी ट्रिग्नोमेट्री इस्तेमाल करेंगे यहां पर बालको। देखिए ये स्टैंडर्ड फॉर्मूला भी है वेक्टर्स में, बट कितना याद करेंगे। मैकेनिक्स में हम कोशिश करेंगे कि कुछ कुछ शॉर्टकट्स के लिए अलग से चीजें बताएंगे आपको, बट जाएंगे concept wise. Under root two R square one minus cos theta. भाई लोगों ट्रिग्नोमेट्री भी लग रही है यहां पर। अब ट्रिग्नोमेट्री का फॉर्मूला रहेगा वन माइनस कॉस ए का फॉर्मूला, हाफ एंगल फॉर्मूला बोलती है दुनिया इसे, two sine square A by two, ठीक है। वेक्टर में ये भी यूज होगा भाई लोगों, वन प्लस कॉस ए का half angle formula two cos square A by two भी होता है, तो वेक्टर में ये भी इस्तेमाल करेंगे, याद रख लीजिएगा, काम आएगा जीवन में। तो वन माइनस कॉस थीटा की जगह अंडर रूट में two R square two sine square theta by two. चलिए स्क्वायर रूट स्क्वायर रूट खेलते हैं बालकों। तो फोर का रूट आ गया टू, आर स्क्वायर का आर, साइन स्क्वायर थीटा का साइन थीटा बाई टू, है ना बच्चों। और ये हमें ऐसे मॉड में लिखना पड़ेगा। क्यों भाई मॉड में क्यों लिखना है, याद रखिए बालकों, root nine plus minus three नहीं होता, किसी भी नंबर का स्क्वायर रूट सिर्फ पॉजिटिव होता है। तो इसलिए आप कभी भी स्क्वायर रूट और स्क्वायर कैंसिल करेंगे तो मॉड लगाएंगे हमेशा आंसर में, ठीक है भाई लोगों। चलिए displacement का एक और distance displacement का सिंपल क्वेश्चन करने के बाद में एक छोटा सा हल्का सा वेक्टर का क्वेश्चन और करेंगे distance displacement का, उसके बाद speed velocity पे आगे बढ़ेंगे। चलिए ये हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन काफी सिंपल हो जाता है। आ, देखिए, a particle starts from rest, rest से स्टार्ट कर रहा है, ठीक है, उसके बाद moves Three metre along positive X axis. Particle का मतलब आप समझ लीजिए कि ये कोई इंसेक्ट हो सकता है, हवा में उड़ भी सकता है। Three metre along X axis जा रहा है, ये क्यूमुलेटिवली जा रहा है, पहले एक्स एक्सिस के अलोंग जा रहा है, फिर वाई के अलोंग जा रहा है, फिर जेड के अलोंग जा रहा है, तो ये सब साथ में चल रहा है। पहले एक्स के अलोंग गया, फिर वाई के अलोंग गया, फिर जेड के अलोंग गया, है ना। तो उसके बाद ये जा रहा है बाल को four metre along positive Y axis, उसके बाद ये जा रहा है फाइव मीटर अलोंग मान लीजिए पॉजिटिव जेड एक्सिस। ठीक है भाई लोगों, अब आपसे पूछ रहे हैं कि आपको क्या लग रहा है कि ये तीन जगहों पर गया है, ओरिजिन से स्टार्ट करके तीन दिशाओं में गया है, आपको क्या लग रहा है कि distance और displacement कितना होने वाला है? तो distance तो कुछ नहीं है भाई, किधर भी जाएगा, अगर चलेगा तो distance तो ऐड होगा ही होगा। ठीक है, तो अगर चलेगा तो distance तो ऐड होना ही होना है बच्चों, है ना। तो यहाँ distance क्या रहेगा बालकों, distance length of the path है बालकों, तीन चार पाँच ऐड कर लीजिए, सोचिए मत, नौ और तीन बारह मीटर रहेगा distance. कुछ मतलब नहीं है भाई किधर को जा रहा है, जा रहा है तो जा रहा है। displacement में फर्क पड़ता है भाई किधर को जा रहा है। ठीक है, अब displacement तो वेक्टर क्वांटिटी है, तो displacement के ऊपर ऐसे एरो सा बना देता हूं वेक्टर रिप्रेजेंट करने के लिए। एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस और जेड एक्सिस की बात होगी बच्चों, X axis, Y axis, Z axis. अब तीन मीटर एक्स एक्सिस के अलोंग गया है तो तीन मीटर तो सिर्फ मैग्नीट्यूड है, वेक्टर कैसे बनाऊं उसे, तो थ्री आई कैप लिखूंगा। और अगर चार मीटर वाई एक्सिस के अलोंग गया है तो फोर जे कैप, पांच मीटर जेड एक्सिस के अलोंग गया है तो फाइव के कैप। बालकों किसी भी वेक्टर का मैग्नीट्यूड कैसे निकलता है, अंडर रूट में आई कैप के कोफिशिएंट का स्क्वायर, जे कैप के कोफिशिएंट का स्क्वायर, के कैप के कोफिशिएंट का स्क्वायर, displacement का मैग्नीट्यूड फाइव रूट टू मीटर रहेगा बच्चों। I hope आप समझ गए distance और displacement के काफी बेसिक सवाल बच्चों हमने किए। ठीक है, चलिए अब हम बात करेंगे speed, velocity, average speed, average velocity की। ठीक है, चलिए तो speed, velocity, average speed और बालकों average velocity. चलिए भाई लोगों देखते हैं। तो speed, velocity, average speed, average velocity. ठीक है, अब याद रखिए आप कि speed होता है distance travelled divided by time taken. Speed होता है distance travelled divided by time taken, और बालकों velocity होता है Displacement divided by time taken. तो velocity is displacement divided by time taken, है ना? ठीक है। अब मुद्दा क्या है, हम कोई भी एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, पिछले वाले distance और displacement के एग्जाम्पल के अंदर ही हम speed और velocity की छोटी-छोटी बात कर लेते हैं। चलिए देखिए, है ना भाई लोगों, तो यहाँ आ जाते हैं हम आ, इस जगह पर। चलिए ड्रंकार्ड भैया पे आ जाते हैं। अब आपसे बोला जाए अगर कि ड्रंकार्ड भैया को एक स्टेप चलने में एक सेकंड लग रहा है, है ना, टाइम फॉर वन स्टेप, एक कदम चलने में एक सेकंड लग रहा है, वो आगे बढ़े या पीछे बढ़े टाइम एक सेकंड ही लग रहा है। ठीक है, अब आप बताइए आपको क्या लग रहा है कि गड्ढे में गिरने तक में speed क्या रही होगी और velocity क्या रही होगी, है ना। तो speed होगी बालकों distance ट्रैवल्ड, कितना distance ट्रैवल कर रहा है, 37 मीटर, 37 स्टेप्स, और एक स्टेप का टाइम भी एक सेकेंड है, तो distance travelled by time taken, तो 1 मीटर पर सेकेंड। वैसे भी काफी सिंपल था, speed तो यही थी, एक स्टेप एक मीटर का था और एक स्टेप में एक सेकंड लग रहा था, तो speed तो 1 मीटर पर सेकंड ही आनी थी। velocity क्या लग रही है आपको, velocity बताइए भाई लोगों। velocity होगी तो ये इतना आगे पीछे जाने के चक्कर में, नाचने के चक्कर में इनका displacement कम रह गया, टाइम इन्हें उतना ही लगा है, तो velocity इसकी कम आई है। तो ज्यादातर केसेस में velocity लेस देन और इक्वल टू होगी speed के। इक्वल टू तब हो सकती है जब ये वापस ना आता, स्ट्रेट चलता, तो distance और displacement बराबर होते, तो speed और velocity का मैग्नीट्यूड भी बराबर ही आ जाता। ठीक है ना, काफी सिंपल। और देखना है अगर आपको एग्जाम्पल, तो आप यहां भी देख सकते हैं बाल को कि आपने देखा था displacement कितना था और distance कितना था। अब अगर आपको यह दे दिया जाता कि इस पार्टिकल को ए से बी तक जाने में टाइम लगा सपोजिडली 10 सेकेंड, है ना, और आपसे पूछा जाए कि क्या लग रहा है आपको, speed क्या होगी और velocity क्या होगी, तो ठीक है ना, फिर आप यहीं पर लिख देंगे speed होगी भैया distance, distance divided by time, मान लीजिए 10 सेकेंड लगा, और velocity होगी भाई लोगों displacement डिवाइडेड बाय जो भी टाइम लगा, मान लीजिए 10 सेकेंड। तो speed और velocity काफी इजी है बच्चों। ठीक है, अब हम बात करते हैं कि अगर हमें distance टाइम ग्राफ दिया जाए और displacement टाइम ग्राफ दिया जाए तो क्या उससे speed और velocity निकल सकती है? हाँ, निकल सकती है। तो देखिए, अगर ये हमारे को एक सिंपल distance टाइम ग्राफ दिया जाए, ठीक है, तो ये एक सिंपल distance टाइम ग्राफ है। तो हम अभी जैसे जैसे हमें ज़रूरत पड़ेगी ग्राफ्स को डिस्कस करने की, हम बहुत थोड़े थोड़े ग्राफ्स यहाँ पर डिस्कस करेंगे, और एक एंड वाला जो पोर्शन मैंने ग्राफ्स करके लेक्चर बनाया उसमें कुछ लाजवाब सवाल करेंगे ग्राफ्स के, है ना। तो ये याद रखिए कि सपोजिडली कुछ ऐसा ही ग्राफ बन गया है distance वर्सेस टाइम। तो distance वर्सेस टाइम ग्राफ का जो स्लोप होता है उसे हम tan theta कहते हैं, वो आपको speed देता है।
है ना बच्चों। तो slope of distance versus time graph gives speed, ठीक है। उसके बाद में अगर बात हो रही है simply displacement versus time graph की, बात हो रही है displacement वर्सेस टाइम ग्राफ की बालकों, तो displacement वर्सेस टाइम ग्राफ ऐसा है मान लीजिए, तो उसका जो स्लोप होगा, उसका जो tan theta होगा, वो आपको velocity देगा। तो displacement वर्सेस टाइम ग्राफ का स्लोप आपको velocity देने वाला है, ठीक है। आ जाइए हम छोटी-छोटी बातें कर लेते हैं इसी distance और dis-, अ, displacement वर्सेस टाइम ग्राफ पे, ठीक है। चलिए छोटी-छोटी बातें कर लेते हैं। मान लीजिए आपको एक क्वेश्चन दे रखा है काफी सिंपल कि भैया हम आपको displacement वर्सेस टाइम ग्राफ दे रहे हैं दो पार्टिकल्स का। ये रहा displacement वर्सेस टाइम ग्राफ दो पार्टिकल का, पार्टिकल ए पार्टिकल बी, है ना, और एंगल दे देंगे 60 डिग्री, ये वाला एंगल 60 डिग्री और ये वाला एंगल 30 डिग्री। आपको क्या लग रहा है कि इन दोनों पार्टिकल ए और बी की वेलोसिटीज का रेशियो कितना होने वाला है? तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है। पार्टिकल ए की velocity tan theta tan 60 degree रहेगी, तो पार्टिकल ए की velocity tan 60 डिग्री रहेगी बच्चों। पार्टिकल बी की velocity उस ग्राफ का स्लोप रहेगा यानी tan 30 डिग्री। अगर हम पार्टिकल ए की velocity और पार्टिकल बी की velocity को डिवाइड करेंगे बालकों, तो root three divided by one by root three आएगा और रेशियो आ जाएगा थ्री इज टू वन। हाल ही में एक दो साल पहले नीट में आया हुआ क्वेश्चन है। आप देख सकते हैं कि कितने आसान क्वेश्चन दिखाई देते हैं नीट में, है ना बच्चों। अब हम कुछ छुटके छुटके से कॉमन displacement टाइम ग्राफ देख लेते हैं जो बहुत कॉमन है, आपने नाइन्थ क्लास में भी ऑलरेडी देखे हुए हैं, और हम अभी उस ग्राफ को इंटरप्रेट भी नाइन्थ क्लास की तरह ही करेंगे, है ना। जब हम डिटेल में ग्राफ पढ़ेंगे तब हम वहां पर slope, tangent, slope of tangent बढ़ रहा है घट रहा है, उस तरह से डिस्कस करेंगे। अभी हम ऐसे डिस्कस करेंगे ग्राफ्स को जैसे नाइन्थ क्लास में कराए जाते हैं, ठीक है। तो आ जाइए कुछ कॉमन displacement टाइम ग्राफ देखते हैं, बहुत क्विकली, बहुत ज्यादा क्विकली। सारे सेम दिख रहे हैं? नहीं बच्चों, सारे सेम नहीं है, अलग-अलग हैं। देखिए ध्यान से देखिए, देखिए ये ग्राफ अलग है, ये ग्राफ अलग है, ये ग्राफ अलग है, ये ग्राफ अलग है, है ना बच्चों। मान लीजिए कि ये ग्राफ है, है ना। अब आप देख लीजिए सब जगह ये displacement है वर्सेस टाइम। displacement मैंने एस, एस एरो लिख दिया, वेक्टर लिख दिया, displacement वर्सेस टाइम बालकों, displacement वर्सेस टाइम, फिर से displacement वर्सेस टाइम, ठीक है बच्चों। अब ये याद रखिए कि भाई साहब displacement तो बदल ही नहीं रहा है, समय बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, displacement चेंज नहीं हो रहा। तो इसका मतलब एक ही है कि बॉडी रेस्ट पे रही होगी, बॉडी एट रेस्ट, है ना बच्चों।
बॉडी ट्रैवल्स इक्वल डिस्प्लेसमेंट्स या equal distances in equal intervals of time. तो यहाँ पर वैसे भी जो ये थीटा है कभी बदल नहीं रहा है, है ना। आप कोई भी टाइम इंटरवल ले लें, शुरू का या बाद का बालकों, बॉडी एक गिवन टाइम इंटरवल में उतना ही आगे जा रही है, है ना। ये टाइम इंटरवल ले लिया हमने, अगर इतना ही टाइम इंटरवल यहाँ भी लोगे तो ये जो distance ट्रैवल्ड है ये सेम आएगा। तो ये इंडिकेट करता है बच्चों यूनिफॉर्म velocity, यूनिफॉर्म velocity, और उस यूनिफॉर्म velocity की ना वैल्यू होने वाली है बालकों tan theta के बराबर। उम्मीद है आप समझे, ठीक है। अब यहाँ आ जाइए, यहाँ क्या हो रहा है, यहाँ अगर आप दो तरह से इंटरप्रेट कर सकते हैं। ये टाइम इंटरवल ले लिया आपने, सेम टाइम इंटरवल शुरू में, लगभग उतना ही टाइम इंटरवल बाद में बालकों। यहाँ पर इस टाइम इंटरवल में distance ज्यादा ट्रैवल हुआ और बालकों बाद वाले टाइम इंटरवल में distance कम ट्रैवल हुआ है। तो इसका मतलब डिक्रीजिंग velocity है, रिटार्डेड मोशन है, है ना। डिक्रीज हो रही है velocity, रिटार्डेशन की बात हो रही है, रिटार्डेशन, ठीक है भाई लोगों। अब यहाँ देखा जाए एक टाइम इंटरवल में कितना distance ट्रैवल हुआ है, इतना ट्रैवल हुआ है। कुछ देर के बाद अगर हम उतना ही टाइम इंटरवल ले लें बालकों तो क्या हो रहा है देख लीजिए आप, है ना। अगर हम कुछ देर के बाद उतना ही टाइम इंटरवल ले लें बालकों तो बहुत ज़्यादा ट्रैवल हो रहा है, बहुत ज़्यादा, है ना। कितना ज़्यादा distance ट्रैवल हो रहा है, टाइम भी थोड़ा कम ही लिया है, तो ये velocity इंक्रीज हो रही है और ये मोशन लाजवाब तरीके से एक्सेलरेटेड रहेगा, ठीक है भाई लोगों। यहाँ क्या हो गया, यहाँ हो गया कि टाइम नहीं बदल रहा, displacement चेंज हुए जा रही है, थीटा 90 है, ये इंडिकेट करता है इन्फिनाइट velocity. बालकों ये इंडिकेट करता है इन्फिनाइट velocity. ये एक प्रैक्टिकली इम्पॉसिबल सिचुएशन है, प्रैक्टिकली इम्पॉसिबल सिचुएशन, ठीक है ना बालकों। ये प्रैक्टिकली, प्रैक्टिकली इम्पॉसिबल है, ऐसा नहीं हो सकता, ठीक है ना, इम्पॉसिबल सिचुएशन। चलिए, हमने ब्रीफली speed और velocity डिस्कस किया है। speed स्केलर है, velocity वेक्टर है, ठीक है। अब हम, अ, average speed और average velocity की ओर आगे बढ़ते हैं बच्चों। चलिए, तो अब हमारा कॉन्सेप्ट रहेगा average speed and average velocity.
Average speed है आपने टोटल कितना distance ट्रैवल किया है और उस distance को ट्रैवल करने में समय कितना लगाया है। हो सकता है कि आप यहाँ से, दिल्ली से किसी दूसरे शहर में गए, गाड़ी से गए, 100 किलोमीटर पर आवर से नीचे गाड़ी नहीं चलाई, बट आपको टाइम बहुत ज़्यादा लग गया क्योंकि आप किसी रेस्टोरेंट में एक डेढ़ घंटा रुक के मस्त तरीके से खाना खाने लगे, तो वो एक डेढ़ घंटे का टाइम जिस टाइम आपकी गाड़ी नहीं चल रही थी वो आपके एवरेज को ख़राब करेगा, है ना। तो यहाँ पर हम पहले डिस्कस करेंगे average speed, और average velocity में कुछ खासा अंतर नहीं रहेगा, बट ये होगा कि total displacement upon total time, है ना। तो average speed आपका जो।